Welcome back friend, दोस्तों नमस्कार। इस वीडियो में स्पेशल बात करने वाले हैं UPSI. आप सभी को पता होगा 12 नवंबर से आप सभी के एग्जाम जो है कंटिन्यू चल रहे हैं। फर्स्ट फेज का एग्जाम जो है समाप्त हो चुका है और फर्स्ट फेज का एग्जाम 12 से लेके 17 नवंबर तक चला था। वहीं पे सेकेंड फेज की बात करते हैं तो 20 नवंबर से 25 नवंबर तक एग्जाम चला था। भैया फर्स्ट फेज का एग्जाम जो है समाप्त हो चुका है और सेकेंड फेज की बात करते थे इसका भी एग्जाम जो है समाप्त हो चुका है। तो इसमें हम लोग देखने वाले हैं इसका लेवल क्या था और लेवल को देखते हुए सब कुछ क्लियर करते हुए लेवल को देखने के बाद सारी जानकारी को इकट्ठा एकत्रित करने के बाद तो भैया हम लोग इसमें कट ऑफ देखने वाले हैं कि फर्स्ट फेज का आपका कट ऑफ क्या जा सकता है और सेकंड फेज का जो एग्जाम अभी समाप्त हुआ है इसका कट ऑफ कितना जा सकता है। तो आप लोग वीडियो में बने रहना और यहाँ पे याद रखिएगा कुछ शिफ्ट जो ऐसी थी आसान थी और कुछ ऐसी शिफ्ट थी जो कठिन थी। तो भैया सब कुछ क्लियर करने वाले हैं और हम लोग कट ऑफ देखने वाले हैं कि आपकी जो फाइनल रिजल्ट जारी होगा जिसमें आपका लिस्ट में नाम होगा तो आपकी कट ऑफ कितनी जा सकती है जिससे कि आपका Final selection यानी हो जाए, आपका ज्वाइनिंग लेटर आपके घर पे पहुंचाए। तो भैया वही सब कुछ देखने वाले हैं। वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना। चैनल को प्लीज़ जो नए बच्चे होंगे प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। नहीं करते यहाँ पे सटीक एकदम 100% मेहनत करके यहाँ पे लिखने के बाद अच्छे से, वो भी ताकि आपको एक भी डाउट ना रहे आपके दिमाग में, वो कोशिश करते हैं कि यहाँ पे अच्छे से आप लोग समझ जाओ। क्योंकि यहाँ पे शुरू से जो बच्चे जुड़े हुए हैं शुरू से लेकर लास्ट तक बहुत से बच्चे जुड़े हैं, बहुत ज़्यादा, क्योंकि आप सभी को पता है बच्चे वही जुड़ते हैं जिनके ऊपर ट्रस्ट करते हैं। ठीक है, बच्चे वहीं पे जुड़ते हैं जहाँ पे उनको ट्रस्ट होता है। ये चैनल बहुत सटीक है और सही जानकारी देते हैं और एकदम मेहनत करके ऑथेंटिक जानकारी आपके सामने पेश करते हैं। तो भैया यहाँ पे देखिए, अभी नहीं, अभी आप लोग को दिख रहा होगा जो नए बच्चे आएंगे चैनल को सब्सक्राइब किए होंगे ऐसा लग रहा होगा, पुरानी वीडियो जाके देख लेना, पूरा प्लेलिस्ट एकदम अच्छे से बना के रखा हूँ एक एक करके। यानी उत्तर प्रदेश पुलिस में इकतालीस हज़ार पाँच सौ बीस, उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ, सब कुछ धुआं धुआं कर दिए उसका क्लियर। तो भैया इसकी बारी है, अब जेल वार्डर को भी क्लियर कर चुके हैं, अब इसकी बारी है UPSI का। तो यहाँ पे UPSI का ऐसे नहीं कि वीडियो आपको मिल गई तो खत्म हो जाएगा, इसके बाद नहीं आएगी वीडियो। अब यहाँ से स्टार्ट होगी, जब तक आपका ज्वाइनिंग लेटर घर तक नहीं आएगा तब तक वीडियो आती रहेगी। और ऐसे वैसे नहीं, हर टॉपिक पे वीडियो आएगी, इस पर कुछ भी ऐसा टॉपिक नहीं बचेगा जो SMART study पे चैनल पे छूट जाए। न तो आपके दिमाग में कोई प्रश्न उठेगा, जो प्रश्न उठेगा यहाँ पे सब कुछ क्लियर कर देंगे, इतना याद रखना। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है भैया। एक एक जानकारी यहीं पे मिलेगी, कोई भी साथ आपको छोड़ सकता है, लेकिन SMART study आपको साथ लास्ट तक जुड़ा रहेगा जब तक आपकी ज्वाइनिंग लेटर आपके घर तक नहीं पहुंच पाता। ठीक है, कंटिन्यू जुड़ा रहेगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बिल्कुल भी लेट नहीं करते हैं। हम लोग फेज 1 का कट ऑफ देखेंगे और फेज 2 का कट ऑफ देखेंगे। और जो 27 तारीख का आपका एग्जाम स्टार्ट है, 27 तारीख के 3rd फेज वाले का, ठीक भैया, 3rd फेज वाले को एग्जाम स्टार्ट है और ये कब तक चलेगा, दो दिसंबर तक चलेगा। इसको भी जान लीजिए, सत्ताईस सत्ताईस नवंबर से आपका एग्जाम होगा, दो दिसंबर तक आपका एग्जाम चलेगा। उसके बाद जो बच्चे कुछ छूट जाएंगे उनका एग्जाम जो है तीन नवंबर को होगा, ओ सॉरी तीन दिसंबर को होगा, ठीक है, तीन दिसंबर को। उसके बाद एग्जाम जो है आपका समाप्त हो जाएगा। और आंसर की आपकी कब जारी की जाएगी इसके ऊपर वीडियो बना दिया हूँ, प्लीज़ जाके देख लेना। इसी वीडियो के नीचे जो देख रहे हो लिंक के नीचे दे दूंगा, क्लिक करके देख लेना कि आपकी आंसर की कब आएगी। उसमें अच्छे से बताया हूँ, आपकी आंसर की बहुत जल्दी आ जाएगी। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बिल्कुल भी लेट नहीं करते हैं। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। यहाँ पे हम लोग सभी का कट ऑफ देखने वाले हैं, कैटेगरी वाइज पूरा देखेंगे अच्छे से। फेज 1 को देखते हैं, उसके बाद फेज 2 को देखते हैं। जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस, एससी, एसटी और जितनी सारी फीमेल हैं ऑल। उसके बाद फेज 2 का हम लोग देखेंगे। यहाँ पे देखिए फेज 2 सेम वही जनरल, ईडब्ल्यूएस, ओबीसी, एससी, एसटी और फीमेल ऑल कैटेगरी। ओके भैया, चलिए सबसे पहले हम लोग देखते हैं फेज 1 का कट ऑफ कितना आपका जा सकता है। आप सभी को पता है फेज 1 बहुत सरल आया था पेपर, तो इसको जल्दी जल्दी से हम लोग देखते हैं आपकी कट ऑफ कितनी जा सकती है फाइनल। ठीक भैया, एक्सपेक्टेड है। यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखिए सबसे पहले हम फेज 1 का कट ऑफ देखेंगे, वो भी मेल कैंडिडेट का। उसके बाद फिर फीमेल का देखते हैं। क्या है भैया, ये मेल कैंडिडेट का कट ऑफ है, अच्छे से देख लेना, इसको देख लेना अच्छे से, ठीक है। जनरल में आपकी कट ऑफ जा सकती है फर्स्ट फेज जिनका एग्जाम हुआ है 115 क्वेश्चन आपका सही रहेगा, आपका सिलेक्शन हो जाएगा। ई डब्ल्यू एस की बात करते हैं 112 क्वेश्चन, वहीं पे ओ बी सी की बात करते हैं 110 क्वेश्चन आपका सही रहेगा, हो जाएगा। एस सी की बात करते हैं तो 100 क्वेश्चन सही रहेगा, तो आपका सिलेक्शन एकदम आराम से हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। एस टी की बात करते हैं 105 क्वेश्चन, ठीक है। और प्रीवियस ईयर वही बात करते हैं तो भैया जनरल की दो सौ बावन थी, ओके, जनरल की दो सौ बावन थी और ओ बी सी की शायद 227 थी और एस सी के एस सी की दो सौ ग्यारह पॉइंट कुछ थी, ठीक भाई, दो सौ ग्यारह पॉइंट कुछ थी कट ऑफ। और एस टी कट ऑफ तो मान लीजिए कोई क्वालिफाई नहीं कर पाया था, जो भी क्वालिफाई की था कैंडिडेट वो भी जनरल ले गया था, बाकी कोई भी candidate S C cut off sorry S T की कट ऑफ कोई नहीं बनी थी, क्वालिफाई कोई कैंडिडेट नहीं कर पाया था, इतनी कट ऑफ गई थी। तो सोचो एक सौ पंद्रह नंबर, एक सौ पंद्रह क्वेश्चन की बात करते हैं तो आपका दो सौ सतासी नंबर बढ़ रहा है, जो कि पिछली प्रीवियस की बात करते हैं तो दो सौ कितना दो सौ बावन नंबर था, ठीक भैया। तो यहाँ पे देखो इस बार इतनी आपकी कट ऑफ जा सकती है दो सौ सतासी नंबर। और ई डब्ल्यू एस की बात करते हैं तो आपका 280 नंबर रहेगा, इससे कम जाएगी, ज़्यादा नहीं जाएगी, ज़्यादा लिए, ठीक है। 280 नंबर आपका सिलेक्शन श्योर है 100%। उसके बाद ओबीसी की बात करते हैं तो यहाँ पे देखिए 110 पे इनका हो जाएगा, 275 आपका नंबर रहेगा, हो जाएगा, क्योंकि सीट बहुत ज़्यादा है 9534, ओके। उसके बाद एससी की बात करते हैं तो एससी का यहाँ पे देखिए 100 क्वेश्चन सही रहेगा तो हो जाएगा यहाँ पे देखिए 250 नंबर, ओके। एसटी की बात करते हैं तो 105 इनका रहेगा दो सौ बासठ नंबर, क्योंकि क्योंकि यहाँ पे इनकी सीट जो है बहुत कम होती है, बच्चे ज़्यादा डाल देते हैं, इसलिए इनकी मेरिट जो है बढ़ जाती है, बढ़ती है। जनरल ये लोग क्वालिफाई कर जाते हैं, जैसे मान लीजिए अच्छा पढ़ने वाले बच्चे होंगे जो जनरल क्वालिफाई कर लेते हैं या फिर क्वालिफाई करते हैं तो अच्छा नंबर से करते हैं, इसलिए इनकी कट ऑफ जो है हाई चली जाती है, ठीक है। इस बार जाने के चांस है हाई। और उसके बाद यहाँ पे देखिए मेल कैंडिडेट अच्छे से देख लेना भैया, यहाँ पे आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, स्क्रीनशॉट ले लेना, ठीक है।
यहाँ पे देखो जो मेल कैंडिडेट होंगे स्क्रीनशॉट ले लेना भैया अच्छे से। यहाँ पे आपको मेल कैंडिडेट के कट ऑफ बता चुके हैं, मेल कैंडिडेट है। उसके बाद आप यहीं पे हम देख ले हैं फीमेल की। ओके, क्लियर पता चल गया होगा, एकदम यही कट ऑफ आपकी जाने वाली है, फाइनल में आप लोग का सिलेक्शन होगा। ये फर्स्ट फेज की है, देख लो स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा फेज 1। आगे देखते हैं, यहाँ पे देखिए फेज 1 में फीमेल की कट ऑफ कितनी जा सकती है। अब फीमेल के बताने से पहले यहाँ पे देखिए भूतपूर्व सैनिक के देख लीजिए और सेनानी देख लीजिए, होमगार्ड की, इनकी कट ऑफ जाएगी मात्र 245 नंबर आपका होगा, सिलेक्शन आपका श्योर हो जाएगा। ओके भैया, श्योर सिलेक्शन होगा। उसके बाद यहाँ पे फीमेल की बात करते हैं तो इनका भी कट ऑफ देख लीजिए, जो हम करते हैं यहाँ पे देखो अच्छे से, यहाँ पे फीमेल वाले देख लें। यहाँ पे देखो भाई फीमेल की कट ऑफ कितनी जा सकती है, फीमेल की बात करते हैं यहाँ पे देखो फेज 1 में इनका कट ऑफ जाएगा जनरल में 105, क्वेश्चन किए होंगे सही है तो इनका सिलेक्शन हो जाएगा। ई डब्ल्यू एस 102 पे होगा, ओ बी सी 102, एस सी 90, एस टी 88। नंबर देख लीजिए 105 होगा जनरल का, जनरल का दो सौ बासठ, ई डब्ल्यू एस का 255 और ओ बी सी का 255, एस सी का 225 और एस टी की बात करते हैं 220 नंबर आपका होगा फेज 1 में। आपका सिलेक्शन श्योर है, आराम से घर आपके ज्वाइनिंग लेटर आएगा। अब बात करते हैं फेज 2 की। अब यहाँ पे देख लीजिए अच्छे से हम लोग देख लिए फेज 1 का कट ऑफ देख चुके हैं। अब भैया देखने वाले फेज 2 का कट ऑफ कितनी जा सकती है। फेज 1 जो है समाप्त हो चुका है, आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे देखिए ये फेज 1 है, आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे देखिए फेज 1 खत्म हो गया, उसके बाद आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे देखिए फेज 2, फेज 2 देख लीजिए भाई कट ऑफ कितना जा रहा है। पेपर हार्ड था, नंबर आपका बढ़ेगा और कट ऑफ कम जाएगी। देखो कैटेगरी वाइज देखो फेज 2 की कट ऑफ कितनी जाने वाली है, फेज 2 देख लेना भैया, ठीक है। यहाँ पे देखते हैं फेज 2 कट ऑफ देख लो कितनी जा रही है, अच्छे से जूम कर देते हैं, यहाँ से अच्छे से समझ में आएगा। यहाँ देखो जनरल का जो भी कैंडिडेट होगा फेज 2 में 110 प्रश्न सही किया होगा, उसका Final selection हो जाएगा। वहीं ई डब्ल्यू एस की बात करते हैं, इनका 107 प्रश्न सही होगा, इनका Final selection हो जाएगा। ओ बी सी की बात करते हैं, 105 प्रश्न आपका सही होगा, ज्वाइनिंग लेटर आपके घर आएगा। उसके बाद एस सी की बात करते हैं, 95 पंचानवे प्रश्न आपका सही होगा, इससे प्लस तो आपका सिलेक्शन श्योर है। एस टी की बात करते हैं, 100 प्लस होना चाहिए तभी आपका सिलेक्शन होना है। और नंबर की बात करते हैं भैया, यहाँ पे देखो नंबर दिख रहा होगा स्क्रीन पे, देख लो। जनरल की बात करते हैं तो यहाँ पे देखिए 275, ई डब्ल्यू एस की बात करते हैं दो सौ सड़सठ, ओ बी सी की बात करते हैं दो सौ बासठ, एस सी की बात करते हैं दो सौ सैंतीस प्लस, एस टी की बात करते हैं 250 नंबर। इतना आपको नंबर लाओगे मेल में, जो भी सेकेंड फेज का कैंडिडेट होगा इतना स्कोर इनका आ रहा होगा, इनका Final selection हो जाएगा, बहुत ही आराम से होगा और आपको नॉर्मलाइजेशन में बहुत ज़्यादा फायदा मिलने वाला है। कम से 20 से 25 नंबर आपको मिलेंगे, इससे ज़्यादा हो सकता है 30 30 32 32 नंबर बढ़ सकते हैं, इतना याद रखना। सब्जेक्ट वाइज नॉर्मलाइजेशन होगा, उसके बाद प्लस ओवरऑल नॉर्मलाइजेशन होगा।
ओवरऑल कट ऑफ की बात करोगे तो एक वीडियो स्पेशल बना दिया हूँ, प्लीज़ उसको जाके देख लेना। कट ऑफ के ऊपर स्पेशल वीडियो बनाए कि आपका Final selection कितना जा सकता है। ये तो हम लोग कैटेगरी वाइज फेज वाइज देख रहे हैं, ठीक। उसमें भी बहुत बहुत अच्छे समझाएं, इसी वीडियो के नीचे लिंक दे दूंगा, नहीं तो यहाँ पे देखो यहीं पे लास्ट में जब वीडियो हमारी समाप्त होगी यहीं पे स्क्रीन पे दे दूंगा जो कट ऑफ के ऊपर वीडियो बनाए, यहाँ पे क्लिक कर देना, ठीक भैया, क्लिक कर देना। और लास्ट में यहाँ पे चैनल का लोगो आता है, इस पर जाके दबा के क्लिक कर देना और उस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ठीक भैया। यहाँ पे हम लास्ट में जैसे वीडियो खत्म होगी यहाँ पे लगा देंगे कट ऑफ के ऊपर वीडियो, ओके, देख लीजिएगा। वहीं पे फीमेल की बात करते हैं। फीमेल में आगे बढ़ने से पहले हम लोग देखते हैं यहाँ इनका फेज टू में, फेज टू में कट ऑफ इनका देख लीजिए। भूतपूर्व सैनिक का होगा 240 नंबर, सेनानी और होम गार्डियन का 240 नंबर होगा, तो इनका सिलेक्शन आराम से हो जाएगा। फेज टू की बात कर रहे हैं, यहाँ पे देखो अच्छे से दिख रहा होगा फेज टू, ओके भैया। उसके बाद यहीं पे देखो, अब यहाँ पे फीमेल की बात करते हैं तो इनका देख लीजिए कट ऑफ एक हंड्रेड, यहाँ देखो हंड्रेड प्लस रहेगा तो इनका जनरल में सिलेक्शन हो जाएगा। हंड्रेड प्लस हंड्रेड क्वेश्चन है, सिलेक्शन आपका श्योर है। E W S ninety eight, O B C की बात करते हैं नाइन्टी सेवन, एस सी की बात, बात करते हैं तो एट्टी एट और एस टी की बात करते हैं एटी सेवन, ओके। इतना क्वेश्चन होगा तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। जूम कर देते हैं अच्छे से, यहाँ पे देख लीजिए, स्क्रीनशॉट लेके अपने मोबाइल में सेव कर लीजिएगा, ओके। फीमेल की बात कर रहे हैं, यहाँ पे देखो 110 बोले तो आपका दो सौ, दो सौ पचास नंबर होगा, सिलेक्शन हो जाएगा। वहीं पे ई डब्ल्यू एस की बात करते हैं 245 पे आपका हो जाएगा। ओ बी सी की बात करते हैं 242 पे, एस सी की बात करते हैं फीमेल में 220 पे और एस टी की बात करते हैं इनका जाएगा 217 नंबर। फीमेल बहुत कम डालते हैं इसके, इनका कटाफ बहुत बहुत कम जाएगा, ठीक भैया। अच्छे से आप लोग देख लिए होंगे, अच्छे से देख लेना फीमेल कैंडिडेट, ओके। फेज टू की बात कर रहे हैं, phase two, okay, phase two cut off clear हो गया है सब कुछ, अच्छे से आप लोग देख लिए होंगे, स्क्रीनशॉट अच्छे से ले लीजिएगा, सारी चीज़ें क्लियर हो गई। फेज 1, फेज 2, इसके बाद वीडियो बनेगी फेज थ्री के ऊपर, ओके। फेज थ्री के ऊपर इसके बाद वीडियो आ जाएगी, सब कुछ क्लियर पता चल जाएगा। यहाँ देखिए फेज थ्री जैसे समाप्त होगा उसके बाद फिर से कंपेयर करके वीडियो बनाऊंगा। फिर यहाँ पे देखो जैसे फेज थ्री का एग्जाम खत्म होगा उसके ऊपर वीडियो आ जाएगी और लेवल कैसे बढ़ रहा है, कैसे क्या कहाँ से प्रश्न पूछ रहे हैं उसके ऊपर वीडियो आती रहेगी। फेज 1, फेज 2 और फेज थ्री का एग्जाम होने वाला है सत्ताईस तारीख से, ठीक भैया। इसके बाद ओवरऑल बता दूंगा कितनी कटाव आप सबकी जाने वाली है कैटेगरी वाइज, ओवरऑल और फेज वाइज, ठीक है। बाकी सब कुछ अच्छे से बता चुके हैं। ऑल द बेस्ट है आप सभी को। एडवांस में आपका सिलेक्शन होगा श्योर, आराम से इतना आपका कट ऑफ में आ रहे होंगे। रनिंग वही कैंडिडेट करेंगे, जब आपकी आंसर की आ जाएगी तो उसके बाद सारी जानकारी आपको बता दूंगा। आंसर की कब आपकी जारी होगी वीडियो के नीचे इसे लिंक दे दूंगा, उसको जाके देख लेना। और यहाँ पे, यहाँ पे देखो भैया, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देखो, यहाँ पे लगा दूंगा, लास्ट में वीडियो खत्म होगी, कट ऑफ के ऊपर वीडियो यहाँ पे बना दिए, एक दो दिन हुआ, यहाँ पे डाल दिया, अच्छे से उसको समझा, उसको जरूर देखना अच्छे से, ओवरऑल कितना जा सकता है। और रनिंग में फिजिकल में कितने बच्चे क्वालिफाई करेंगे। और यहाँ पे आंसर की, की वीडियो लगा दूंगा, यहाँ पे देख लेना, और यहाँ पे चैनल का लोगो हो जाएगा, ठीक। तो इसको देख लेना, इसको देख लेना, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना। बाकी बहुत सारी जानकारी इस पर आपको मिलने वाली है, और ऐसे वैसे नहीं, मेहनत करके वीडियो बनाता हूँ, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो अच्छी लगी हो तो जरूर सब्सक्राइब करना, ठीक है। और बेल आइकन बना होगा आल, ताकि यहाँ पे जैसे हम वीडियो अपलोड करें चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लोगे। उसके बाद यहाँ पे लोगो ऐसे बना होता है, आल उस पर बना होता है, उस पर जाकर सेलेक्ट कर दोगे, ताकि यहाँ पे जैसे वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। आल पे नहीं क्लिक करोगे तो नोटिफिकेशन नहीं मिलता है, इसलिए आप लोग वीडियो नहीं देख पाते हो, ठीक भैया। यही आपको समझानी थी। वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके जरूर बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू, धन्यवाद।